कि आपको पता है कि आठ करोड़ से भी ज्यादा इंडियंस share market में अपना पैसा लगाते हैं, लेकिन इसमें से 90 परसेंट लोग 90 डेज के अंदर अपना 90 परसेंट कैपिटल खो देते हैं। यूट्यूब और दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में आपको कई ऐसे ट्रेडिंग गुरुज मिल जाएंगे जो कि आपको trading करके महीने का एक लाख, दस लाख, यहाँ तक एक करोड़ कमाने की फॉर्मूला देंगे और वो भी फ्री में। इनसे मिलिए, ये है मोहम्मद नसरुद्दीन अंसारी, जिनकी यूट्यूब पे बाप ऑफ चार्ट नाम से एक चैनल है और इसमें ये लोगों को trading Tips देते हैं। इनका कहना है कि आप घर बैठे सिर्फ trading करके महीने का चार से पांच लाख रुपए कमा सकते हैं और वो भी 85 परसेंट एक्यूरेसी के साथ।
आज हम ये सीखेंगे कैसे आप stock market से पाँच से दस लाख आप महीने का प्रॉफिट कर सकते हैं, वो भी 85 परसेंट एक्यूरेसी के साथ।
We can, I think we don't initiate more than 40% of trades which are right. That's why out of 1 million traders, only 9, 90 or 100 really make money.
बाद में पता चला कि आदमी trading के नाम पर हम और आप जैसे मासूम लोगों से पैसा हड़पता था और इसके लिए सेबी ने उन पर सत्रह करोड़ का फाइन ठोक दिया।
नसीर ने ऐसे बहुत से लोगों का फायदा उठाया जो लालच में उसका कोर्स खरीदते थे। सेबी ने बैंक से इस खाते का स्टेटमेंट मांगा। उससे पता चला कि जनवरी 2021 से जुलाई 2023 तक निवेशकों और क्लाइंट से कुल सत्रह करोड़ बीस लाख छिहत्तर हजार छह सौ सोलह रुपए लिए गए।
लेकिन सिर्फ ये इकलौते इंसान नहीं है, इनके जैसे कई और इन्फ्लुएंसर है जो कि share market टिप्स देने के नाम पर सिर्फ सपना बेचकर लाखों कमा लेते हैं और आपको लॉस के बाद लॉस होते रहता है। इतना लॉसेस के बाद भी आज india में share market और trading को लेकर लोगों के बीच इतना क्रेज है कि हर किसी को trading करके करोड़पति बनना है। तो क्या आपको लगता है कि share market इतना भी इजी है कि हर कोई इससे पैसा कमा सकता है? तो इसका आंसर है नहीं। असल में share market एक पूरा चैप्टर है जिसे अगर आप नहीं समझे तो चाहे आप जितना भी कोर्स खरीद ले, जितना भी क्लासेस कर ले क्यों ना, आपको लॉस तो होगा ही। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम जानने वाले हैं कि share market आखिर है क्या, ये काम कैसे करता है, क्यों ज्यादातर लोग share market में प्रॉफिट करने के बजाय लॉस करते हैं, trading और investing में क्या अंतर है। और हाँ, वीडियो के एंड में मैं आपको share market से जुड़े कुछ ऐसे जेन्युइन टिप्स बताऊंगा जो कि आपके हजारों रुपए सेव कर सकती है, साथ ही साथ आपको लॉसेस से भी बचा सकती है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए। आपको यह तो पता है कि समय के साथ साथ पैसों की वैल्यू कम होती रहती है। जैसे कि साल 1987 में एक किलो आटे की प्राइस एक रुपए साठ पैसा था, वहीं पर आज इसका प्राइस लगभग पचास से साठ रुपए है। मतलब इस सैंतीस साल में आटे की प्राइस लगभग सैंतीस गुना बढ़ा है। इस चीज को एक और एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लो कि आपने आज से दस साल पहले यानी साल 2014 में अपने बैंक अकाउंट में पचास हजार रुपए डिपॉजिट किए थे। आज के दिन उस अकाउंट में सभी तरीके के इंटरेस्ट मिलाकर टोटल पैंसठ हजार रुपए बैलेंस होगा। तो इन दस सालों में आपको पंद्रह हजार रुपए एक्स्ट्रा मिला। अब आपको यहाँ पर शायद ये लग सकता है कि आपका पैसा बढ़ रहा है, लेकिन असल में इन्फ्लेशन की वजह से आपका पैसा बढ़ने के बजाय कम हो रहा है। हमारे india में इन्फ्लेशन रेट अराउंड फाइव परसेंट आता है। मतलब आज जिस चीज के लिए आप सौ रुपए दे रहे हो, अगले साल उसके लिए आपको एक सौ पांच रुपए देना होगा। अब हमारे बैंक्स तो इतना इंटरेस्ट नहीं दे सकते कि आप इन्फ्लेशन को बीट कर पाए, तो इसीलिए लोग share market में अपना पैसा लगाते हैं ताकि उनका पैसा समय के साथ साथ कम ना हो सके। मार्केट दोस्तों एक ऐसी जगह है जहाँ पर चीजें खरीदा और बेचा जाता है। जैसे कि सब्जी मंडी में लोग सब्जी खरीदते और बेचते हैं, फ्रूट मार्केट में फल खरीदा और बेचा जाता है, वैसे ही share market में शेयर्स का लेन देन होता है। अब शेयर ये किस चिड़िया का नाम है? तो शेयर या स्टॉक का मतलब है कंपनी में एक छोटा सा हिस्सेदारी। मान लो कि डॉली चाय वाला की नागपुर में एक चाय की दुकान है और उनके पास चाय बनाने का एक ऐसा फॉर्मूला है कि दूसरे देश से लोग उनके पास चाय पीने चले आते हैं। अब अगर डॉली एक दिन ये सोचता है कि उनकी चाय को लोग इतना पसंद कर रहे हैं तो क्यों ना अपने टी बिजनेस को और ज्यादा एक्सपेंड करे। लेकिन नया शॉप खरीदने के लिए तो उनको पैसा चाहिए। अब अगर उनके पास पैसा है तो लगा सकते हैं, और अगर नहीं है तो उनको बैंक जाना पड़ेगा लोन लेने के लिए। लेकिन बैंक से लोन लेना इतना भी आसान नहीं है। एक तो लोन मिलने की कोई गारंटी नहीं है, और दूसरा कि अगर लोन मिल भी गया तो उनको 10 से 11% इंटरेस्ट चुकाना होगा और अगले महीने से ही उनका ईएमआई भी स्टार्ट हो जाएगा। अब एक नया बिजनेस को खड़ा करने के लिए तो टाइम चाहिए, उनके एम्प्लॉयज को हायर करना होगा, मार्केटिंग करना होगा, अपने स्टोर सेटअप करना होगा और इन सब के लिए टाइम चाहिए। तो हो सकता है कि उनका नया शॉप ओपन होने के पहले ही ईएमआई उनके सर में चढ़ जाए। बैंक के अलावा उनके पास एक और ऑप्शन है और वो है किसी एंजल इन्वेस्टर के पास जाना। अब एंजल इन्वेस्टर डॉली को पैसा उधार नहीं देगा, बल्कि उसके टी बिजनेस में कुछ पैसा देने की वजह से उस बिजनेस का एक शेयर उनके पास चला जाएगा। मान लो कि उस आदमी ने डॉली की चाय बिजनेस में एक करोड़ लगाकर उसका दस परसेंट शेयर ले लिया। अब उस बिजनेस से डॉली को जितना भी प्रॉफिट होगा उसका दस परसेंट उस एंजल इन्वेस्टर को देना होगा। अगर डॉली का बिजनेस और भी बड़ा होने लगा और उसने पूरे महाराष्ट्र में अपना स्टोर खोलना चाहा तो यहाँ पर उनको जितना पैसा चाहिए उसे एक एंजल इन्वेस्टर नहीं दे सकता। तो इस केस में वो जाएगा एक वेंचर कैपिटलिस्ट के पास। अब वेंचर कैपिटलिस्ट एक ऐसा इन्वेस्टर है जिसका काम ही होता है मार्केट में स्टार्टअप्स और बिजनेस को फंड देना और बदले में उनका कुछ शेयर लेना। अगर डॉली का बिजनेस यहाँ पर भी नहीं रुका और उसने पूरे भारत में अपना स्टोर खोलना चाहा तो अब उनको जितना पैसा चाहिए उसे ना तो किसी एंजल इन्वेस्टर और ना ही वेंचर कैपिटलिस्ट दे सकता है। इस केस में डॉली को पब्लिक के पास जाना होगा अपने कंपनी का कुछ शेयर देके पैसा उठाने के लिए। तो जब कोई कंपनी पहली बार पब्लिक के पास जाती है पैसा उठाने के लिए तब इसे आईपीओ यानी इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग कहते हैं। अगर कोई कंपनी के नाम के पीछे पब्लिक लिमिटेड लिखा है तो आप समझ जाना कि वो एक पब्लिक कंपनी है और लोग उसकी शेयर खरीद और बेच सकते हैं, जैसे कि रिलायंस, एसबीआई, टीसीएस, आईटीसी, ये सब कुछ पब्लिक कंपनीज है। अब बात करते हैं स्टॉक एक्सचेंज के बारे में। स्टॉक एक्सचेंज एक ऐसी जगह है जहां पर स्टॉक्स खरीदा और बेचा जाता है। इसे आप कंपेयर कर सकते हैं एक सब्जी मंडी के साथ। एक सब्जी मार्केट में जैसे कई सारे दुकानें रहती है और आप उन सब दुकानों में से एक दुकान को चूज करते हैं सब्जी खरीदने के लिए। तो stock market के केस में यह सब्जी मंडी है स्टॉक एक्सचेंज। ये दुकानदार है कंपनीज जो कि अपना शेयर्स बेचना चाहता है और आप हो बायर जो कि स्टॉक्स खरीदना चाहते हैं। दुनिया में कई सारे स्टॉक एक्सचेंज है, जैसे कि the New York stock exchange इस दुनिया का सबसे बड़ा स्टॉक एक्सचेंज है जिसकी मार्केट कैप पच्चीस ट्रिलियन डॉलर है। भारत में भी दो बड़े स्टॉक एक्सचेंज है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज या बीएसई जिसे साल 1875 में ओपन किया गया था, और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज या एनएसई जिसे अप्रैल 1993 में स्टार्ट किया गया था। इन दोनों स्टॉक एक्सचेंज के हेडक्वार्टर मुंबई शहर में। स्टॉक एक्सचेंज के साथ साथ आपने ब्रोकर के बारे में भी सुना होगा।
दरअसल ब्रोकर एक ऐसा पर्सन या कंपनी है जो कि इन्वेस्टर के लिए स्टॉक्स ऑर्डर करता है। मान लो कि आप दिल्ली में रहते हो और आपको एबीसी नाम की एक कंपनी का स्टॉक्स खरीदना है जो कि बीएसई में लिस्टेड है। अब आप तो एक स्टॉक खरीदने के लिए दिल्ली से सीधा मुंबई नहीं जाओगे, जहाँ पर बीएसई का हेडक्वार्टर है। आप यहाँ पर किसी मिडिल मैन के साथ कॉन्टेक्ट करोगे जो कि आपके लिए उस कंपनी का स्टॉक ऑर्डर करेगा और इसके बदले में आपसे कुछ फीस लेगा। तो यहाँ पर जो मिडिल मैन है उसे ही कहते हैं ब्रोकर। पहले जब कंप्यूटर वगैरह नहीं था तब ब्रोकर खुद ही पब्लिक में जाकर कंपनीज का स्टॉक्स बेचते थे, लेकिन आज टेक्नोलॉजी की वजह से ये सब कुछ ऑनलाइन हो रहा है। आप जो एंजल वन, अपस्टॉक्स, फाइव पैसा, मोतीलाल ओसवाल, IND मनी, इन सब ऐप्स को जानते हैं, ये सब के सब ब्रोकरेज ऐप्स है। अब बात करते हैं इन्वेस्टर के बारे में। तो इन्वेस्टर कई तरीके के होते हैं। एक है रिटेल इन्वेस्टर जैसे कि आप और मैं, और दूसरा है इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर जो कि stock market में बड़े प्लेयर्स है, जैसे कि mutual fund, hedge fund, banks वगैरह। फिलहाल तो इस वीडियो में हम रिटेल इन्वेस्टर के बारे में ही बात करेंगे। तो जब आप और मैं मार्केट में आते हैं तब हमारा मेन फोकस होता है प्रॉफिट कमाना, और इसके लिए हम कम प्राइस में शेयर्स खरीदते हैं और उससे ज्यादा प्राइस में उसे बेच देते हैं। लेकिन आपको कैसे पता चलेगा कि शेयर का प्राइस ऊपर जाएगा या फिर ये नीचे जाएगा? तो देखिए, पूरा share market काम करता है डिमांड और सप्लाई के बेस पर। यह बात तो हम सब जानते हैं कि जब किसी चीज का डिमांड बढ़ता है और डिमांड के मुकाबले सप्लाई कम होता है तब ऑटोमेटिकली उस चीज का प्राइस बढ़ता है। मान लो कि एक दुकान में सिर्फ पांच आईफोन है और दस कस्टमर उस दुकान में आईफोन खरीदने आ गए, तो अब दुकानदार उन पांचों आईफोन की बिडिंग करेगा और जो कस्टमर उनको ज्यादा पैसा देगा उसे ही आईफोन मिलेगा। इसका ठीक ऑपोजिट सिचुएशन भी देखने को मिलता है। मान लो किसी दुकान में दस आईफोन है और खरीदने वाले सिर्फ एक कस्टमर है, तो यहाँ पर दुकानदार यह चाहेगा कि वो किसी भी करके उस कस्टमर का आईफोन बेच पाए और इसके लिए वो आईफोन की प्राइस को भी कम कर सकता है। ये सेम फॉर्मूला stock market के केस में भी देखा जाता है। जब किसी कंपनी का शेयर धड़ाधड़ बिकने लगता है तो उसका शेयर प्राइस ऊपर जाता है और ज्यादा लोग उस शेयर को खरीदने लगते हैं। अब शेयर प्राइस कब ऊपर जाएगा और कब नीचे जाएगा ये बहुत सारे फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है। एक छोटी से छोटी घटना भी share market में तहलका मचा सकती है। जैसे कि एक कंपनी ने नया प्रोडक्ट लॉन्च किया, कंपनी का सीईओ बदला, कंपनी के ऊपर कुछ एलिगेशन लगा गया, किसी देश में सरकार चेंज हुआ, इन सभी केसेस में शेयर प्राइस कम ज्यादा होती है। मतलब stock market एक अनप्रेडिक्टेबल गेम है। तो अगर आप किसी कंपनी में जॉब करते हैं या फिर किसी दूसरे सेक्टर में काम करते हैं और share market में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपके लिए long term investing short term के मुकाबले ज्यादा फायदेमंद साबित होगा, क्योंकि इसमें आपको बार बार चार्ट देखने की जरूरत नहीं है। आप सिर्फ एक बार मार्केट की डिटेल्ड एनालिसिस करके उसके बेस पर अपना पैसा लगा सकते हैं। दूसरी तरफ शॉर्ट टर्म investing में आप भले ही एक दिन में पैसा कमा सकते क्यों ना, लेकिन ये बहुत ही रिस्की है और इसमें आपका पैसा जाने की भी हाई चांसेस रहती है। यहाँ पर ही ज्यादातर ट्रेडर्स अपना पैसा लूज कर देते हैं, क्योंकि उनको तो पच्चीस दिन में अपना पैसा डबल करने की चिंता है,
एक जमाना था जब हम भी गरीब हुआ करते थे, रातों रात करोड़पति हो गए हम। पच्चीस दिन में करोड़पति, पच्चीस दिन में पैसा डबल।
भले ही उनके पास share market का जीरो नॉलेज हो भी क्यों ना। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप share market में नए हैं और अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो पहले तो आप कई महीनों तक सिर्फ चार्ट्स को ऑब्जर्व कीजिए। इससे आपको यह अंदाजा हो जाएगा कि कौन से पैटर्न बुलिश है और कौन से बेरिश। उसके बाद ही आप पैसों को इन्वेस्ट करना शुरू कीजिए। इससे आपके लॉस होने के चांसेस कई गुना तक कम हो जाती है।
अगर आप share market में अपना पैसा लगाना चाहते हैं तो nifty 50 और sensex 30 इन दोनों चीज के बारे में आपने सुना होगा। तो nifty और sensex आखिर है क्या? दरअसल बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज या बीएसई हमारे india की जो टॉप 30 कंपनीज है उसे ट्रैक करके मार्केट को प्रेडिक्ट करती है, इसे कहते हैं sensex 30। और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज या एनएसई टॉप 50 कंपनीज के बेस पर मार्केट को प्रेडिक्ट करती है और इसे कहते हैं nifty 50। तो आप जब nifty में हजार रुपए इन्वेस्ट करते हैं तो इसका मतलब यह है कि आप अपने पैसों को पचास पार्ट में डिवाइड करके हर एक कंपनी में बीस बीस रुपए इन्वेस्ट कर रहे हैं। nifty या sensex में इन्वेस्ट करने का सबसे बड़ा फायदा यह है कि आपको 50 अलग अलग कंपनीज का एनालिसिस करने की कोई जरूरत नहीं। आप सिर्फ एक बार nifty में अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं और आपका पैसा ऑटोमेटिकली 50 हिस्सों में बढ़ जाती है। और किसी एक कंपनी में अपना पूरा पैसा लगाने के बजाय nifty में इन्वेस्ट करना ज्यादा सेफ भी है। अब कई लोग जानना चाहते हैं कि trading और investing में क्या अंतर है। तो देखिए, trading एक शॉर्ट टर्म प्रोसेस है और इसमें रिस्क बहुत ज्यादा है। trading करके आप भले ही एक दिन में एक लाख रुपए कमा सकते हैं क्यों ना, लेकिन इसमें आपका पैसा बहुत तेजी से लूज भी हो सकता है। trading करने के लिए आपको टेक्निकल एनालिसिस सीखना होगा। वहीं पर investing एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस है जिसमें trading के मुकाबले रिस्क बहुत कम है, लेकिन इसमें पैसा कमाने की स्पीड भी trading से कम है।